परमेश्वर के द्वारा निर्धारित साथ योग प्रकाशित्वा की अध्याई 6 वचन 1 से 17 फिर मैंने देखा कि मैंने ने उन साथ मुहरों में से एक को खोला और उन चारों प्राणियों में से एक का गर्जन का ससब्द सुना हाँ मैंने द्रश्टी की और देखो एक श्वेत गोड़ा है और उसका सवार धनुस लिये हुए है और उसे एक मुकुट दिया गया और वह जय करता हुआ निकला कि और भी जय प्राप करे जब उसने दूसरी मुहर खोली तो मैंने दूसरे प्राणि को यह कहते हुए सुना फिर एक और गोड़ा निकला जो लाल रंका था उसके सवार को यह अधिकार दिया गया था कि प्रुथवी पर से मैल उठा ले ताकि लोग एक दूसरे का वद करे और उसे एक बड़ी तलवार दी गए जब उसने तीसरी मुहर खोली तो मैंने तीसरे प्राणि को यह कहते हुए सुना मैंने द्रश्टी की और देखो एक काला गोड़ा है और उसके सवार के हाथ में एक तराजु है और मैंने उन चारो प्राणियों के बीच में से एक शब्द यह कहते हुए सुना लोगों को मार डाले। जब उसने पांचवी मुहर खोली तो मैंने वेदी के नीचे उनके प्राणों को देखा जो परमेश्वर के वचन के कारण और उस गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी वद किये गये थे। उन्होंने बड़े शब्द से पुकार कर कहा, हे स्वामी, हे पवीत्र और सत्य, तु कब तक न्याई न करेगा। और पूत्वी के रहने वाले से हमारे लहू का बदला कब तक न लेगा। आकास के तारे पूत्वी पर ऐसे गिर पड़े जैसे बड़ी आंदी से हिलकर अंजीर के पेड में से कच्चे फल जड़ते हो। आसन पर बैठा है और मेमने के प्रकोप से छिपा लो। क्योंकि उनके प्रकोप का भयानक दिन आप पहुँचा है, अब कौन ठहर सकता है। विवरंड वचन एक फिर मैंने देखा कि मैमने उन साथ मोरों में से एक को खोला और उन चारों प्राणियों में से एक का गरजन का सा सब्द सुना, आप यह वचन हमें बताता है कि येशु पिता से प्राफ्त पुस्तक की पहली योजना को खोलता है, जो मनुष्य जाती के लिए परमेश्वर की पूरी योजना को दर्ज करता है। वचन दो, मैंने द्रश्टी की और देखो एक स्वेध घोड़ा है और उसका सवार धनुस लिये हुए है और उसे एक मुगड दिया गया और वह जय करता हुआ निकला की और भी जय प्राफ्त करे। परमेश्वर की पहली मुहर मनुष्य जाती को पाप से चुडाने की परमेश्वर की योजना के रूप में और इस योजना की वीजे के रूप में येश्व मसी में पानी और आत्मा के सुसमाचार की स्थापना की बात करती है। परमेश्वर पिता की योजना मनुश्य जाती को उनके पापों से बचाने के द्वारा उन्हें अपने लोग बनाने की। येश्वर मसी में पानी और आत्मा के सुसमाचार के साथ शुरू हुई। हर्थात येश्वर के बपतिस्मा और कुरूस पर उसके लहू के माध्यम से म मनुश्य जाती के पाप से चुटकारे के साथ। परमेश्वर ने पानी और आत्मा के सुसमाचार के द्वारा आत्माओं को संसार के सभी पापों से छुड़ाया है और जब हम अभी बोल रहे हैं तब भी वह ऐसा करना जारी रखता है। यहाँ पहली योजना है जिसे परम प्रमेश्वर ने मनुष्य जाती के लिए निर्धारित किया है। जब उसने दूसरी मोर खोली तो मैंने दूसरे प्राणी को यह कहते हुए सुना आख। जब उसने तिसरी मोर खोली तो मैंने तिसरे प्राणी को यह कहते हुए सुना आख। मैंने द्रश्टी की और देखो एक काला घोड़ा है और उसके सवार के हाथ में एक तराजु है और मैंने उन चारो प्राणीों के बीच में से एक सब्दया कहते हुए सुना दिनार का सेर भर गेहुँ और दिनार का तीन सेर जो पर तेल और दाखरस की हानी ना करना। परमेश्वर जिस तिसरे यूग की बात करता है वह है काले घोड़े का यूग। आ, मैंने द्रश्टी की और देखो एक पिला सा घोड़ा है और उसके सवार का नाम बृत्यु है और अदलोक उसके पीछे-पीछे है और उन्हें पृत्वी की एक चोथाई पर यहाँ अधिकार दिया गया कि तलवार और अकाल और मरी और पृत्वी के वन पश्वों के द् यह वो समय है जब मसी विरोधी सच्चे विश्वास के संतों को लूटने के लिए उन लोगों को सता आएगा और मार डालेगा तो उसकी आराधना नहीं करते हैं या उसकी छाप प्राप्त नहीं करते हैं तब से संसार साथ तुरियों की विपतियों की दुर्दसा में आ जा गए थे उन्होंने बड़े सद्द से पुकार कर कहा हे स्वामी हे पवीत्र और सत्य तु कब तक न्याई न करेगा और पृत्वी के रहने वालों से हमारे लहू का बदला कब तक न लेगा उनमें से हर एक को श्रेत वस्तर दिया गया और उनसे कहा गया कि और थोड़ी देर तक विश्राम करो जब तक कि तुम्हारे संगीदास और भाई जो तुम्हारे समान वद होने वाले हैं उनकी भी गिंती पूरी न हो ले परमेश्वर का पांचवा यूग संतों के पुनरुथान और रैप्चर का यूग है इस यूग के बाद हजार साल के राज्य की सुरु यह भाग हमें बताता है कि हम सभी को सहादत, पुनरुथान और रैप्चर में विश्वास करना चाहिए जो हमारी प्रतिक्सा कर रहा है और हमें नए स्वर्ग और पूत्वी में अपने विश्वास और आसा से जीना चाहिए इसका परमेश्वर ने हमसे बादा किया है वच यहाँ वो समय है जब साथ कटोरी की विप्तिया दुनिया की उपर उतरेगी, जब सूरज चांद और तारे अपना प्रकास हो देंगे और पुर्थवी भुकम से पानी के नीचे डुब जाएगी वचन 13 आकास के तारे पुर्थवी पर ऐसे गिर पड़े जैसे बड़ी आंधी से हिलकर अंजीर के पेड़ में से कच्छे फल जड़ते हैं इस छठे युक के दोरान परमिश्वर द्वारा बनाए गए ब्रम्हान का विनास साथ कटोरों की विपतियों से होगा जैसे ही आकास के तारे गिरेंगे और पुर्थवी पर पलड़ जाएंगे संसार में एक बड़ा भ्रम फैल जाएगा वचन 14 आकास ऐसा सरग गया जैसा पक्तर लपेटने से सरग जाता है और हर एक पहाड और टापू अपने अपने स्थान से टल गया यह वचन हमें बताता है कि जब साथ कटोरी की विपतिया डाली जाती है तो आकास अद्रश्य हो जाएगा जैसे कि एक पुस्तक को समेटा जा रहा हो और सभी पहाडों और द्वीपों को उनके स्थानों से हटा दिया जाएगा आप दाये जो पुत्वी के तूटने वाले परिवर्तनों का संकेत देती है जो दुनिया की भौतिक सनरचा को बदल देगा वचन पंद्रा तब पुत्वी की राजा और प्रधान और सरदार और धनवान और सामर्थी लोग और हर एक दास और हर एक स्वतंत्र पहाडों की खोहों में और चटानों में जाचिपे चटी मूर की इस यूग के दोरान जब परमेश्वर साथ कटरों की विपतिया डालेगा तो इस पुत्वी पर जो मेमने के क्रोच से भई से नहीं कापेंगे उनमें से कोई भी जीवित नहीं रहेगा नहीं राजा और नहीं सक्ति साली वचन सोला और पहाडों और चटानों से कहने लगे हम पर गिर पड़ो और हमें उसके मूँ से जो सिहासन पर बैठा है और मेमने के क्रोच से चिपालो परमेश्वर का क्रोध इतना अधिक होगा कि सारी मनुष्य जाती भई से काप उठेगी या पहली और आखरी बार होगा जब पूरी मनुष्य जाती भई से तरस्त होगी वचन सत्रा क्योंकि उनके प्रकोप का भयानक दिन आ पहुँचा है अब कौन ठहर सकता है तो सात्वा युग क्या है परमेश्वर द्वारा निर्धारी सात्वा युग वह युग है इसमें संत हजार साल के राज़्य में रहेंगे जो स्वर्ग और प्रूत्वी के बाद होगा इसमें वे हमेशा के लिए रहेंगे